हेलो फ्रेंक्स कैसे हैं आप सभी लोग आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारी पिछली दो सीरीज को बहुत ही अधिक पसंद किया जिससे हमें और अच्छा काम करने का मोटिवेशन मिल रहा है इसी तरीके से आप अपना रिस्पॉंस देते रहे और हमारी सीरीज को लाइक करिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पिल क्लिक करना मत भूलिएगा आए शुरू करते हैं आज की सीरीज का पार्ट थ्री आज की शुरुवात हम अपने चैनल की पंच लाइन से करना चाहते हैं वर्क स्मार्ट नॉट अगर जिन्दिगी में कुछ पाना हो तो तरीके बदलो इरादे नहीं और इनी तरीकों को आसान करने के लिए हमारा ये छोटा सा प्रियास ताकि आप अपने लक्ष को पास सकें तो चलिए शुरू करते हैं आज की सीरीज का पार्ट थ्री फ हैं फॉस्ट कोषon हैं मतलब किस रीजन से pää दिन और रात होते हैं हमारा चार अप्षन है darum है डैनिक गति के कारण वसी कारण चमाही करति के कारण या या तिमाही करति के कारण वीडियो कु यही पौर्स कीजिये और अपना अंसर बियास कीजिये चलिये और आउसर आपको बताती हूं आउसर है द ह्कारण जो पृतिवी में है लड/. नीज घूती है पृतिवी कुस्हांच के डिन और राथ होते हैं बानी अंद्रता संघर्ष के दोरान डेकन एजुकेशनल सुसाइटी नामक संस्था की स्थापना किस नहीं की थी ऑप्शन्स है जवालाल नेरू रविन्ना टैगोर बाल गंगाधर तिलक व्योमेश चंद बैनर जी राइट आंसर है बाल गंगाधर तिलक ये तिलक के पिक्चर है जिने लोकमान ने भी कहा जाता था इनका जम 23 जुलाई 1856 को हुआ था और इनके मित्तियों 1 अगस्त 1920 को हुई थी जब हमारे देश में भारत छोड़ो आंदोलन जो चला था उसमें अस्वायोग आंदोलन के दोरान इनकी मृत्ती हो गई थी महाभाष्य लिखा था मिज महाभाष्य किस ने लिखा था इन में से मनुने वाण ने वाण मतलब वाण भठ ने गारगी ने या पतंजली ने तो इसका राइट आंसर है पतंजली ने महाभाश ये पतंजली मुनी के द्वारा लिखा गया था सुपर्मून के समय चांद लगबग कितना प्रतिशक बड़ा दिखाई देता है जब सुपर्मून की घटना होती है तो चांद कितना बड़ा दिखता है 5% नॉर्मल मून से कितना बड़ा दिखता है 14%, 50% या 20% तो इसका राइट आंसर है 14% ये नॉर्मल मून एक साइट दिखा रहे हैं एक साइट सुपर्मून देखिए आपको हलका सा वो बड़ा दिखाई दे रहा है तो ये 14% बड़ा दिखाई देता है किस गुप्त राजा को विक्रमा दित्ती के नाम से भी जाना जाता था समुद्ध गुप्त, कुमार गुप्त, चंद गुप्त प्रथम या चंद गुप्त दित्य आपके सामने राइट आंसर आचुका है चंद गुप्त दित्य यह गुप्त सामराजी के एक महा प्रतापी राजा थे जिने विक्रमा दित्ति कहा जाता था इनका शाशन था 380 से 412 इस्या पूर्व तक भारत का पहला अकबार का प्रकाशित हुआ था तो हमारे पास ऑप्शन है 1826 में 1830 में 1827 में या 1825 में तो इसका राइट आंसर है 1826 में ये एक सापता ही कगबार था और हफते में मंगलवार को रोच छपता था इसका नाम था उद्दंट मार्दंट इसमें खड़ी बोली और ब्रज भाशाम का इस्तमाल जादातर होता था इसकी शुरुवात पंडित कुमार शुकला ने किया था और इसकी सबसे पहले 500 प्रतिया चापी गई थी और इसके एक बंध होने का कारण था डाक के जादा दाम और हिंदी पार्ट को उसके दूर होने की वज़े से एक बाद जल्दी ही वित्य दिक्तों में फस गया और बंध हो गया था और इसके छपने की जो डेट थी वो 30 मई 1826 है किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं ौप्शAyन है मारे पास प्रतिफल अभ-कारक अभिकारक या औूक्सी कारक तो इसका राइट आंसर अभिकारक जैसे कि हम कोई रियक्षिन करवाते हैं तो रियक्टैंट जू होते हैं उन्हें अभिकारक बोलती है और जो उससे products निकलता है वो product होता है और जो reactant जो दो चीज़े मिलके और product बनाती है तो जो दो चीज़े मिलती है उन्हें reactant या अभी कारक कहते हैं नेक्स कोशन उत्ता प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था तो इसके options है United province, आरिप्रदेश, अवध प्रांत और उत्तरी प्रांत तो इसका right answer दीजिए राइट answer है United province ये उत्ता प्रदेश है जो भारत के उत्तर में पड़ता है Q9. ौरे आर्थिक क्रियाओं का उत्धेश क्या होता है जो economic activities होती है उनका उत्धेश क्या ओता होता है जीवी को पारजन के लिए के लिए होती है मरुंचान के लिए Province A और WAG मतलब जी वी को पारंजन मारुंचान के लिए इन में से कोई नहीं सब्सकोजा 11 जिए價lawक क्रिया हों मतलब होता है कि जो हम क्लान मिकडंश करते ही ία हमारे जीने के लिए होती हैं जीवन जीने के लिए अरजन पुरुसकार किस चित्र में उत्क्रिष्टिता के लिए प्रदान किये जाते हैं तो ऑप्शिन से सिनेमा में दिये जाते हैं साहित्य में खेल कूद में विज्ञान में इसका आंसर तो आप लोगों को पता ही होगा इसका आंसर है खेल कूद में दिये जाते हैं यह इसके डिस्क्रिप्शन है जो नैशनल स्पोर्ट्स अवार्ड हैं जो हमारे इंडिया में जाते हैं वो कौन-कौन से राजीव गांधी खेल रत्रु पुरुसकार दिया जाता है अरे हमारे चैनल को जबया ज्यादा लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए तैंक यू